नमस्कार आ वीडियो चे साइन्स क्लास 10 चेप्टर 11 पार्ट 3 पार्ट 2 नी अंदर आपणे आखनी समावेस सम्ता विसे जोई गया जिमा सिलियरी मसल्स चेही लेंस चेही केंद्र लंबाई मा फिरफार करवानू काम करे छे वस्तुनू प्रतिबीम रेटीना पर रचाव माटे सिलियरी मसल्स द्वारा केंद्र लंबाई मा योग्य फेरफार थाई छे अने एने आनूरू प्रतिबीम छेही रेटीना पर मड़े छे हवेनू आपड़ो आगलो टोपिक छे द्रस्तीनी खामियो अने तेनू निवारन बराबर जोजो सवथी बे अगतिनी वाच्छे तमारे जे याद राखवानी छे समावे सक्समतानी अंदर आपणे जोईगिया ता नोर्मल आख होई समानी अद्रस्ती धरावतो व्यक्ति होई तो येमनू नजीक बिंदु छे ए 25 सेंटिमीटर सुदीनू छे एटले के शामानी अद्रस्ती धरावतो व्यक्ति 25 सेंटिमीटर अंतर सुधी नुँ नजीक नुँ स्पस्ट जोई सके छे 25 सेंटिमीटर थी वधारे नजीक लई आओ तो ए वस्तु जुवामा एमने तकलिप पड़े छे फरिथी सामान्य द्रस्ति धरावता व्यक्ति माटे दूर बिंदू अननत अंतर सुधी लेवा मावे छे हवे खामियों केवी रितना उत्पन थाई छे तो तमे बराबर याद राखो आपणे नजीक बिंदू छे ए 25 सेंटिमीटर छे हवे दारीलो के तमे आख थी जोव छो अने 25 सेंटिमीटर अंतर कोई वस्तु अथ तो तमारी टेक्सबूक लाव छो तो तेमना अक्सर तमने बराबर स्पस्ट देखाई छे हवे जो आख नू नजीक बिंदू दूर धके लाई जाए एनो मतलबें कि 25 सेंटिमीटर सुधी नू आपणे नजीक बिंदू हतु ए 40 सेंटिमीटर सुधी दूर धके लाई गी होई तो हवे जे 25 सेंटिमीटर आपने एकदम स्पस्ट देखा तू तो एस पस्ट जोहा माटे आपणे 40 सेंटिमीटर अंतर आपणे देखा से क्यारे तमने एना बधा अक्सर स्पस्ट देखा से एटले के 40 सेंटिमीटर अंतर राखवी बढ़ से तो आ एक प्रकार नी आखमा खामी उत्पन थे द्रस्ती मा खामी उत्पन थे यह केवाम आवे बिजू धारोक के आपणे दूर बिंदू छेई अननत अंतर छे है कणी वखात एव थतु होई के दूर बिंदू नजीक आवी जतु होई एनो मतलबें कि अनन्त अंतर आपने वस्तु दूर नी स्पस्त देखाती होई पण हवे अनन्त अंतर ने बदले दूर बिंदू नजीक आवी जाई तो दूर नी वस्तु थोड़ी नजीक होई त्यारे आपने स्पस्त देखाती होई पण बोव अंतर वधी जाई त्यारे आपने सपस्ट देखाती ना थी तो त्यारे पण द्रस्टीनी खामी उत्पन धाई छे आपणे डिटेल मा जुवानू छे आद्रस्तिनी खामियों खरेखर केविरी ते उत्पन धाई छे औने एना निवारण माटे सू करवू जोई है तो एमनी बधी आकरूतियो औने लखान छे यापणे आपणे आपणी स्टेटर्स जी प्रमाणे आगडवदी है किटलिक वार आखो धिमे धिमे पोतानी समावेस क्समता गुमावती जाई छे समावेस क्समता गुमावी एनो मतलबें के सिलियरी मसल्स जरूर्याद प्रमाणे केंद्र लंबाई मा फिरफार करी सकता ना होई लेंस नी तो एनी समावे समता गूमावे छे एउकेवाई आली परिस्थिती माँ व्यक्ती वस्तु उने आराम्थी अने स्पस्ट जोई सकती नथी एटले के जरूर याद प्रमाणे केंदरलंबाई मा फिर्फर ना थाई तो वस्तु छे इने आराम्थी अत्वत स्पस्त रूपे आपणे जोई सकती नथी आखो माँ वक्री कारक खामी योने कारणे द्रस्ती माँ जाखप आवे छे आपदी वक्री भवन कारक खामीयों चे वक्री कारक खामीयों चे इने कारणे द्रस्ती मा जाख़ पावे छे एकले आपने जोहामा प्रोब्लेम पड़े छे द्रस्ती नी वक्री कारक खामी ओना मुख्यत्वे त्रोण प्रकार छे बराबर तमें याद राग जो लगू द्रस्ती आनाम उपर थी गणू बुदु आपणे समझी सक्से लगू द्रस्ती नी खामी अथ्वातो मायोप्या इने केवा मावे छे नियर साइटनेस और मायोप्या एटले पेल्ली खामी लगू द्रस्ती नी खामी बीजा सब्दमां इंगलीस मां इने मायोप्या बीजी खामी गुरू द्रस्ती नी खामी अथ्वातो हाइपर मेट्रोप इंग्लिस फारसाइटनेस और हाइपरमेट्रोपिया त्रीजू छे प्रेस बायोपिया आ खामियोंने योग्य गोडिय लेंस वापरी ने सुधारी सकाई छे अपड़े आ खामियों सुधारवा माटे चोकस प्रकार्नी केंद्र लंबाई वड़ा अथ्वा तो गोडिय लेंस वापरवा पड़े अने एने अनुरूप खामियों सुधारी सकाई आपड़े आ खामियों अने तेना निवारण विशे हवे चर्चा करी सुव अथले हवे आपड़े आबदी खामियों विशे डिटेल मा जोवानू छे पेल्ली खामिय लगूद्रस्ती अथ्वातो मायोप्या बीजी खामिय गूरूद्रस्ती अथ्वातो हाइपरमेट्रोप्या अने त्रीजी प्रेस बायोप्या अ त्रणे विशे आपड़े डिटेल स्टडी करवानों छे तो पेल्लू जोई आपड़े मायोपिया बर्याबर जोजो तमें मायोपिया वाड़ी वाद अवे समझवानी छे आपड़े लगू द्रस्ती नी खामी आ सब्दनों अर्थ करिये न आपड़े लगू द्रस्ती लगू एटले नजीक, नजीक नी द्रस्ती एटले लगुद्रस्ति निखामी वाडई वाद छे एमा व्यक्ति नजीकनु सपस्त जोई सके दुरनु जुha मा तकलिप पड़े क्सू थाई छे खर्यकर तो आपने वाद करी गया ता दूर नू जो अमा तकलिप पड़ती होई तो दूर बिंदू क्या आवी जतू होई छे नजीक आवी गेलू होई क्यवी रितना थाई छे आगण जूई लगू द्रस्ती नी खामी फरिती तमें याद राख जो लगू द्रस्ती एनो मतलबेम के ए नजीक नू स्पस्त जोई सके छे दूर नू जो आमा तकलिप पड़ती होई तो तमार याद राखवानू छे के दूर बिंदू अनन्त अंतर थी खसी ने थोड़ू नजीक आवी गियू होए लगुद्रस्ति नी खामी पन केवाई छे मायोप्या धरावती कोई व्यक्ति नजीक नी वस्तुने अस्पस्ट जोई सके छे आ सब्दा उपर थी तमें कई सक्सो लगुद्रस्ति येटले नजीक नू जोई सके छे दूर बिंदू अनन्त अंतर्य थी खसी ने आखनी नजीक आवी गियलू होए आवी व्यक्ति थोड़ा मेटर दूर राखेली वस्तु ने ज स्पस्ट जोई सके छे लगुद्रस्ति नी खामी धरावती आखमा दूर नी वस्तुनू स्पस्ट प्रतिबिम नेतर पटल पर र वातो नजीक नी वस्तु होई तो नजीक नी वस्तु मा थी निकरता किरणो आ लेंस मा वक्री भवन पामी औने रेटी ना उपर प्रतिबिम रचाई छे एटले लगुद्रस्ति वाडी व्यक्ति छे औने नजीक नू स्पस्ट देखाई छे अवे सू थाई छे बराबर जो आमी औने रेटी ना नी आगडज भेगा थी जाई छे एटले आ जह गिया उपर पॉइंट रचाऊ जोई तू तू एनी बदले बदा भेगा थे गिया छे एटले दूर नी वस्तु जोवामा तकलिप पड़ से एटले नीचे लखेलू छे लगुद्रस्ति नी खामी वाड केली होईते आगड परंतू नेत्र पटलनी आगड रचाई छे आकरूती अगियार पॉइंट बी आ अहिया बदा किरणों भेगा थे गिया छे नेत्र पटलनी आगड खरेखर थवा जोईता ता अहिया एनी बदले आगड ना भाग मा किरणों भेगा थे गिया छे एले लेंस नी वक्रता वधारे होई एटले आखनो लेंस वक्र वधारे होई एटले आ लेंस नो गोडो छे जाडों जाडों होई अने बिजू आखनो डोडो लाम्बो थोई एकले आखनो डोडो छे इलाम्बो थी जतो होई आ खामीनू निवाराण योग्य पावर धरावता अंतरगोर लेंस वापर वाथी थाई सके एटले तम्हें चोक्कस केंद्र लंबाई अथवा तो चोक्कस पावर वाडो अंतरगोर लेंस वापरो तो लगुद रस्ती अथवा तो मायो प्यानी खामीनू निवाराण थाई सके जे आकरूती अग्यार पॉइंट बे सीमा दर्शावियू छे एटले आया बराबर जो जो लगुद रस्ती वाडाने नजिक नूस पस्ट देखातू तू एटले नजिक ना रहेली वस्तू ओ पासे होई तो एनू प्रती बिम्त बराबर रेटी ना उपर ज रचातू तू अवे तकलिप थती ती दूर माटे नी तो आ दूर थी आउत्त एटले तमें आया योग्य केंद्र लंबाईनो अंतर गोल्ड लेंस वाप्रो तो लगुद रस्ती नी खामी नू निवारन थाई सके तमारे सोटकट याद राखोई तो अवे याद रखाए अल जा अ एनू मतलबें के लगुद रस्ती नी खामी लेंस जाडों जाडों रि सके एटले लजा अ याद राखोई नू तमारे लजा अ लगुद रस्ती लेंस जाडों जाडों रिये एटले के वक्रता वधारे होई छे आन्ने योग्य केंद्र लंबाई वडों अंतर गोल्ड लेंस वाप्रो तो खामी नू निवारन थाई जाए चुहे आगड हाइपर मेट्रोपिया अथवातो गुरु द्रस्ती हवे जोजो बराबर हाइपर मेट्रोपिया ने गुरु द्रस्ती गुरु द्रस्ती एटले दूर नी द्रस्ती तो के दूर नी वस्तु एगदम स्पस्ट जोई सके तकलिफ क्या पड़े छे तो के नजीक नी वस्तु जोवा गुरुद्रस्ती नी खामी तरीके उडख्वामे आवे चे ? पर्न्तु नजीकनी वस्त्व तेने अस्पस्ट देखाइ चे ? गुरु द्रस्टी वाडा दूर नुँ जोई सके नजीक नुँ जुहामा तकलिप पड़े नजीक नुँ तकलिप क्यारे पड़े तो के नजीक बिंदू 25 सेंटीमीटर थी दूर खसी गी होई त्यारे आवी व्यक्ती मां आखनु नजीक बिंदू स्पस्ट द्रस्टी अंतर 25 सेंटीमीटर थी दूर खसी जाई छे आवी व्यक्ती ने आरांथी वाचन करवा माटे वाचन समगरी पुस्तक वगेरेने आख थी 25 सेंटीमीटर थी वधारे दूर राखवी पड़े छे एटले तम्ये 25 सेंटीमीटर सुधी बुक राखे लिवो एनी बद्दे तमारे आपणे सरुवात मा उदाहरन जोईगे तक 40 सेंटीमीटर निवाद के रिदी तो 25 सेंटीमीटर बराबर अक्सर ना देखाई तो आपणे बुक ने थोड़ी दूर राखी ने वाच वी आनुकारण नजीकनी वस्तु माथी आउता प्रकास ना किर्णो आक्रूतीत अग्यार पड त्रण बी मा दर्शाव्या प्रमाणे रेटीना ना पाछर ना भागे केंदरीत थाई छे आईया जोईलो आ नजीकनी वस्तु छे नजीकनी वस्तु माथी आउता किर्णो खरेखर क्या भेगा थावा जो यह एया रेटीना उपर एनी बदले क्या भेगा थाई छे तो के रेटीना नी पाछर पर नजीक बिंदू दूर धके लाई ग्यूए आ उपर नी आक्रूती नजिक बिंदू दूर धके लाई गियू छे एन डेस नी जगिये एहां एन पासे आवी गियू छे तो अहियां होई ने एन पासे त्यारे प्रतिबिंदू बराबर रेटी ना परज रचाई छे पर नजिक होई त्यारे जोई सकातू नथी खामीनू निवारण केवी रितना करवानू तो के भई नजिक नी वस्तुने आपणे स्पस्ट जोवी छे नजिक बिंदू दूर वई गियू छे तो एन पासे तो आपणने देखाये छे तो एन वडू प्रतिबिंदू रेटी ना उपर रचाई जाई छे अहियां आपणने एन डेस वाड़ी वस्तु अती एनू प्रतिभीम रेटी ना नी पाछड रचातूतू तो तमें योग्या केंद्रा लंबाई नो बहीर गोड लेंस वाप्रो तो प्रतिभीम छेई रेटी ना उपरा रेट डोट सो रूपे आपने मड़ी जाई छे एटले फरी थी आ नजिक बिन्दू हतू ए दूर धके लाई गियू नजिक बिन्दू दूर धके लाई तो प्रतिभीम रेटी ना उपर मड़े छे आ मड़ेलू एईया बतावेलू छे नजिक बिन्दू तमे जोहा प्रयत्न करो तो प्रतिभीम एईया पाछर रेचाई छे अने एईया बे याकरूती एनू निवाराण केविरीत ना थाई ए दर्सावेल छे आखामी उद्भववाना कारण आ चे पेल्लू कारण आखना लेंस नी केंध्रलंबाई गणी वधारे होवी एटले लेंस आम पात्रों पात्रों रिए केंदर लंबाय वधारे होई तो लेंस पातडो होई पेलामा वक्रता वदी गीती एटले लेंस जाडों जाडो अतो आखनो डोडो खूब नानो थो पेलामा आखनो डोडो लांबो थे ज़तो तो आ खामीनो निवारण योग्य पावर ना बहिर गोड लेंस थी थाई सके एटले गुरु द्रस्टी नी खामी लेंस पातडों पातडोर ये औने बहिर गोड लेंस नी मदध थी थाई सके पेलामा आपड़ याद रहाइक हुतू ल़ जा ऑ आमा तमार याद राख हुओistic लगू द्रस्टी माट अलज तो आयान गुरु द्रस्टी माट ग करी सकोत में ग पातडु पातडो लेंस रे ग पाछिप औने ब गुरु द्रस्टी पातडो लेंस औने बहिर गोड लेंस व प्योग थी नेत्र पटल पर प्रतिभीम रच्वा माटे जरूरी वधारानों फोकसिंग अथ्वातों केंद्रित करवानों पावर मड़ी रहे छे अभी सारी लेंस एटले के बहीर गोर्ड लेंस वापरो एटले तमने प्रतिभीम रेटी नाव उपर मड़ी रहे छे एना पच्छी नी खामी प्रेस बायोप्या समने रिते मोटी उमर नी व्यक्तियों मा आज होवा मड़े छे प्रेस बायोप्या उमर वध्वानी साथे आखनी समावेस्क सम्तामा घटाडो थाई छे जेम जेम उमर वत्ती जाई एम आखनी समावेस्क सम्तामा घटाडो थाई मुट्टा भगनी व्यक्तियों मा आखनू नजीक बिंदू दूर धके लाई चस्मा विना तेमने नजीक बिंदू आराम थी औने स्पस्ट रिते जुवामा तकलिप पड़े एटले उमर वधार होई त्यारे नजीक नू देखातू ना होई एनू कारण तो के नजीक बिंदू दूर धके लाई गियो होई आखामी ने प्रेस बायोप्या कहे चे आखामी आखना सिलियरीस ना युवा नबडा पड़वा थी औने आखना नेत्रमणीरी नी स्थिती स्थापकता उची थवा थी उदभवे चे एटले नेत्र मनी छे इस्थिती स्थापक ताईनी घटी गिवोई सिलियर इसना इवो नबडा पड़ी गिया होई किटलिक पर व्यक्ति लगुद्रस्टी नी खामी औने गुरुद्रस्टी नी खामी अम बन्ने खामी थी पीडाई छे एटले इने नजीक नू जोवामा पन तकलिप पड़े औने दूर नू जोवामा पन तकलिप पड़े आवी व्यक्ति ने द्वी केंद्री लेंस अथवा तो बाइफोकल लेंस नी जरूर पड़े छे तमें घरमा वडिलो होई तो घणीमदी वखतेवा चस्मा जोवा मड़े छे के नीचे नो भाग छे एनी अंदर नानकडुक राउंड होई अने उपर नो भाग आखो जूदो होई एतले बन्ने भाग तमने स्पोस्ट देखायावे तो आवा लेंस होई एने बाइफोकल लेंस हे उखेवा मावे सामन ये प्रकारना बाइफोकल लेंस मा अंतर गोड लेंस अने बहिर गोड लेंस एम बन्ने लेंस होई छे अंतर गोड लेंस पन होई छे अने बहिर गोड लेंस पर होई उपर नो भाग अंतर गोड लेंस धरावे छे उपर नो भाग अंतर गोड होई एकले दूर नी वस्तु जोवामा मदद रूप थाई निचेनो भाग बहिर गोड है तो नजिक निवस्तु जोवामा मदद रूप थाई ते दूर निवस्तु जोवामा मदद रूप थाई छे निचेनो भाग बहिर गोड लेंज धरावे छे ते नजिक निवस्तु जोवामा मदद रूप थाई छे आजकालना संपर क्लेंस एकले के कोंटेक्ट क्लेंस थी अथवातो सस्त्र क्रियाथी वक्रीकारक खामियों ग्रस्टीनी खामियों निवारी सकाई छे रेटी ना डिटेच्मेंट नी सर्जरीयों थती होई छे तमें घणी वकत साम्डेलू होई के डोक्टर आखना चस्माना नंबर उतारी आपे छे पड़ मुड एमा रेटी ना डिटेच्मेंट नी सर्जरीयों थाई अने एने अनुरूप रेटी ना उपरज प्रतिबिम दर्वक्ते रचाई एवु डोक्टर सर्जरी करे छे अने एने मदथी व्यक्ती स्पस्ट जोही सके फरीथी तमारे त्रणई वस्तो नू सारांस अथ्वात त्रणई खामियो विशेनी सोटकट्मा वाद करू सौथी पेल्ला खामियो सुकाम उत्पन धाई छे तोके आखनू नजीक बिंदू होई ए दूर होई अथ्वात दूर जतू रियो होई अखनू दूर बिंदू नजीक बिंदू जतू होई अथ्वात नजीक बिंदू उत्पन धाई छे त्रणई मायो पिया गुरू द्रस्ती एटले के हायोपया अनने त्रीजू प्रेस बायोपया लगुद्रस्टी माटे तमने सोटकट आपड़े किदो छे लजा ओ एटले के लगुद्रस्टी लेंस जाडो न जाडो रेतो होई वक्रीब कारक्स पाटी वदिगी होई औने योग्य प्रकार नो अंतर गोड लेंस वाप्रो तो तमें खामीनू निवारण करी सको लगुद्रस्टी लेंस पातलों पातलों रेतो होई शे दूर बिन दू नजीक आवपी गेल वहाई चे अने योग्य प्रकार नो बहिर गोड लेंस वाप्रो तो तमें स्पच्ट रिते जोई सको छो प्रेस बायोप्या मां मोटी उमरनी व्यक्तियों मां जोवा मरती खामी एमने नजीक नू और दूर नू बनने जोवा मां तकलिप पड़े छे तमें तमारा घर ना दादा दादी चस्मा पेरेला होई तो तमें एमां जोई सको छो एनि आख नी चस्मा मां नीचे नो भाग छ होई जारे दूर नो भाग सोरी नीचे नो भाग छे बहिर गोड लेंस होई आने उपर नो भाग छे अंतर गोड लेंस होई छे एटले के ते उपर थी आम जोवे त्यारे दूर नीवस्तु जोई सके बराबर नीचे थी जोवे त्यारे नजीक नीवस्तु उस पस्ट जोई सकया हगै आपड़े टेक्स बुक मा आपेला प्रस्ट मुझे जोईए पेल्लो प्रस्ट छे आखनी समावेस खसमता एतले सु शाव सरोड प्रस्टा समावेस खसमता एतले बिजुकाई नहीं पण नजीक नी तेमा जो दूर नी वस्तुनू तिक्सन प्रतिवीम नेत्रपटल पर रचाई अने ते स्पस्ट जोई सकाई एतला माटे जरूरियात मुजब आखना लेंस नी केंद्रलंबाइमा फेर्फार करवणी एक्सम्ता होई एने आखनी समावे सक्सम्ता कैवामा आवे ऑधे छे अने जरूरियात प्रमाने केंद्र promotes नामें काम सिल्यरिस नायोक करता ह आतमारी वधारानी माहीती माटे बिजो प्रस्न लगुद्रस्ती नी खामी धरावती एक व्यक्ती एक पॉइंट बे मीटर थी वधारे दूर वस्तुवनेस पस्ट जोई सकती नथी आ खामी नू निवारान करवा क्या प्रकारनों सुद्धी कारक लेंस वापर वो जुई है साव सरवर सिदो जवाब छे लगुद्रस्ती होई तो आपड़े क्यों लेंस वापर ये छिए अंतर गोर्ड लेंस एटले अंतर गोर्ड लेंस नी मदद थी सपस्ट अपड़े जोई सकी है अने 1.2 मीटर थी वधारे दूरनी वस्तू अपण जोई सकाए तमारे अनी अंदर जो लेंस नो पावर केल्कुलेट करवो होई तोपण करी सको तमे 1.2 मीटर थी वधारे दूरनी वस्तू सपस्ट जोई सकती न थी एनो मतलब एं कि प्रतिवी मंतर V तमें लई सको 1.2 वस्तु अंतर अनंत लई सको अने केंद्र लंबाई गोती सको F एना उपर थी तमें P गोतो होई तो 1 अपन F करो तो लेंस नो पावर पन मढ़ी जाए पन अहीं पच पूछेला प्रस्णों नो जवाब तमें डाइरेक प्रस्णों सामन्य द्रश्ती धरावती व्यक्ति माटे दूर बिंदु अन्य नजिक बिंदु एटले सु छेल्ली पाटली पर बेठेला विद्यार्थी ने ब्लेक बोड परनू लखान बाच्वामा तकलिप पड़ेछे आ बाड़क कई खामी थी पीडातू हसे तेनू निवारान के वी रिते थाई सके अवे छेल्ली बेंच थी ब्लेक बोर्ड जोवु होई एटले आपड़े समझी सके के दूर नू आपड़े जोवु छे दूर नू जोवु होई तो एन्ये तकलिप पड़े छे एनो मतलबें के तै लगू द्रस्ती नि खामी थी पीडातो हसे एनो मतलबें के नजिक नू जोईसके छे दूर नू जोवा मा तकलिप पड़े छे तो योग्य केंद्र लंबाई वड़ो अंतर गोर्लेंज वाप्रो तो एक खामीनू निवारण थाई सके छे तो आथी आपड़ा चारेई प्रस्न टेक्सबुक नी अंदर आपेला छे अवे आगड एना पच्छीनू छे आख विशे अत्यंत अगत्य निमाहीती आपड़ने आपेली छे जह आपड़े जोईसी आपड़ा नेक्स्ट वीडियो नी अंदर